Hello friends, welcome to my channel Sheela's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको शेयर करने वाले हैं moong dal का इंस्टेंट इडली, जिसे हम वेजिटेबल के साथ बनाएँगे। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी, tasty एंड यमी बनता है। तो चलिए moong dal idli बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, उसके लिए हमने यहाँ पर एक कप मूंग लिया है और इसी कप से मैं मेजरमेंट लूँगी। और एक कप मूंग को मैंने आधे घंटे पहले पानी में डाल करके रख दिया है ताकि अच्छे से वो भीग जाए, यानी कि फूल जाए। तो देखिए, आप इसे एक घंटे के लिए भी भीगने के लिए रख सकते हैं, दो घंटे के लिए भी रख सकते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा आपको जल्दबाजी है तो इसे थोड़ा सा गुनगुने पानी में भी डाल करके रख देंगे तो ये बढ़िया से भीग जाता है। और मैंने भी आधे घंटे पहले ही रखा है तो ये बहुत ही बढ़िया से तो फूला नहीं है, लेकिन इडली बनाने के लिए रेडी है। अब इसको मैंने छान करके और ब्लेंड कर लिया है मिक्सर जार में डाल करके, और मैं इस एक बाउल में डाल ले रही हूँ। तो दो बार करके मैं इसे पीसूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे से ये भीगा नहीं है, तो एक साथ में शायद ज़्यादा दरदरा हो जाए, इसलिए मैं दो बार इसे पीस रही हूँ। और देखिए, दो से तीन चम्मच पानी डाल के मैंने पीस लिया था और दूसरा बैच में पीस रही हूँ तो इसमें मैं दही डाल लेती हूँ। दही भी डालना है तो आप आगे भी पीस करके आप ऐड कर सकते हैं दही को, या इस तरह से साथ में भी डाल करके आप इसे ब्लेंड कर सकते हैं। तो देखिए, हमने इसे ब्लेंड कर लिया है, बाउल में डाल लेंगे और सारा इसको डाल लेते हैं। और मिक्सर जार जो है उसको भी धो करके डाल लेंगे इसके अंदर पानी, या तो बाद में भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा रवा डालेंगे। तो इसी कप से मैंने आधा कप रवा लिया है, आप इसका तीसरा हिस्सा भी ले सकते हैं, कम ही डालिएगा, मतलब जितना मूंग लिए हैं उससे ज़्यादा नहीं रवा डालेंगे, उससे कम ही डालना है। अब अच्छे से इसे इस तरह से मिक्स कर देंगे और जार को धो करके यहाँ पर पानी अब डाल सकते हैं, थोड़ा सा पतला कर देंगे क्योंकि ये सोखता है रवा। और रवा के जगह आप जो सूजी रवा होता है वो भी ले सकते हैं, या इडली रवा है वो भी डाल करके रख सकते हैं। इसे पंद्रह मिनट के लिए मैंने रेस्ट पे रखा है, तब तक ये वेजिटेबल मैंने काट के रेडी कर लिया है। पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है, अब इसको हम देख लेते हैं। तो चलिए इसे निकाल करके देखेंगे। और देखिए, पंद्रह मिनट के बाद में पूरा पानी जो है इसने अच्छे से सोख लिया है और इसको अभी और पानी की ज़रूरत है, देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। तब हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे, थोड़ा पतला करेंगे क्योंकि ये रवा है, रवा पानी सोखता है और पहले से हमने इसे भीगने नहीं रखा है, इंस्टेंट हम बना रहे हैं। तो यहाँ पर पानी ऐड कर लेंगे। मैं इतना इतना दो बार पानी इसमें ऐड कर ली हूँ और इसको मिला लिया है। अब यहाँ पर तीखे के लिए थोड़ा सा मैं मिर्ची, हरी मिर्च काट करके डाल रही हूँ, आप अपने तीखे के अनुसार डालें या स्किप भी कर सकते हैं। ये रेड वाला शिमला मिर्च है, इसको इसको भी मैंने बारीक कट कर लिया है। ग्रीन शिमला मिर्च भी मैंने लिया है। आपको यहाँ पर जो भी वेजिटेबल पसंद है वो ऐड कर सकते हैं बारीक काट करके। और एक गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया है बारीक, उसको भी डाल लेंगे। हरा धनिया डालेंगे बारीक काट करके। और जो भी आपको पसंद है वेजिटेबल आप यहाँ पर इस, इसमें ऐड कर सकते हैं या तो स्किप भी कर सकते हैं जो आपको पसंद नहीं है।
तो सभी चीज़ों के एक मिक्स दे देते हैं और मिक्स करके इसे हम रख देंगे और इसमें हमें तड़का डालना है। तो देखिए अभी काफ़ी गाढ़ा लग रहा, लेकिन इसमें हम इनो या सोडा मिलाएंगे, उस वक्त इसमें पानी ऐड करेंगे थोड़ा सा और। तो पहले मैं यहाँ पर तड़का डाल लेती हूँ। तो थोड़ा सा मैंने ऑयल लिया है, उसमें राई डाल लिया है, सरसों और करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता थोड़ा सा इस तरह का हो जाए तो गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ले चलते हैं, इसके अंदर डाल देते हैं। तो इसमें तड़का ज़रूर डालिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, बहुत अच्छा लगता है। तो तड़ बिना तड़का का मत बनाइएगा इस इडली को, नहीं तो उतना अच्छा नहीं लगेगा। बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टेस्ट नहीं आता है। तो तड़का इसके अंदर ज़रूरी है। देखिए थोड़ा सा मैंने इसके अंदर पानी डाल लिया है और इस तरह से इसका लूज़ करेंगे, काफ़ी गाढ़ा था तो इस तरह का हो गया है। और सभी चीज़ें तो हमने डाल दिया है, बस इसके अंदर हमने नमक नहीं डाला था, नमक ऐड कर लेंगे स्वाद के अनुसार और नमक को भी मिक्स कर लेते हैं। तो सभी चीज़ें डल चुकी है, मिक्स हो चुका है, रेडी है। इसे पहले साइड में रखते हैं और एक और काम हम कर लेते हैं। आप पहले भी इसे रेडी करके रख सकते हैं। तो देखिए मैंने पहले भी इसमें ग्रीस कर लिया है ऑयल, बट आपको मैं दिखा रही हूँ कि इनो डालने से पहले इडली स्टैंड को ग्रीस कर लेंगे। तो ग्रीस मैंने कर लिया है। अब देखिए आधा चम्मच इसके अंदर मैं इनो डाल रही हूँ और इनो डाल के थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसको एक्टिवेट होने के लिए। और इनो की जगह आप देखिए खाने वाला जो सोडा होता है वो हर घर में होता है, खाने का जो सोडा होता है, मीठा सोडा बोला जाता है, उसको भी डाल करके बना सकते हैं। तो मैंने इनो डाल दिया है और इनो डालने के बाद फटाफट से हम इसे स्टैंड में डालेंगे और डाल करके इसे हम स्टीम करेंगे। तो सभी खाने में हम डाल लेते हैं इस तरह से और डालने के बाद फटाफट इसे स्टीम करना होगा, देर नहीं करना है हमें। जब इनो हम डाल देते हैं, अगर आप मीठा सोडा डालते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगा भी सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इनो डाल रहे हैं तो आप जितना बेक करना है उतना ही अलग-अलग करके उसमें डालें और इसे स्टीम करें। तो मैंने रेडी कर लिया है, चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो इडली स्टैंड की जगह मैं इसे कुकर में स्टीम करूँगी। तो कुकर में मैंने पानी दो गिलास डाल के डेढ़ गिलास और उसे मैंने गरम कर लिया है। उसके अंदर इसे रखेंगे स्टैंड को और ऊपर से इस तरह से हमें ढक कर ढक देना है, लॉक नहीं करना है, सिर्फ ढक्कन को इस तरह से रख देना है और रख करके मीडियम टू हाई फ्लेम पे गैस को रख के इसे स्टीम कर लेना है। और थोड़ा सा बच गया है तो उस दूसरे वाले चूल्हे पे मैं फटाफट से इसे अप्पे मेकर में भी इसे डाल करके बना लेती हूँ। और इस तरह से भी मूंग दाल का अप्पे बन सकता है और बहुत ही बढ़िया लगता है। तो देर ना करें, आप कटोरी में भी इसे स्टीम कर सकते हैं, बच गया है बेटर तो। तो मैं अप्पे पैन में इसे बना ले रही हूँ।
और इसे ढक देंगे और दोनों तरफ़ से बढ़िया से सेक लेंगे। अब ये देखिए टाइम हो चुका है, इसको एक बार देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं इडली को। तो देखिए काफ़ी भाप निकल रहा है और भाप थोड़ा सा निकल जाएगा तो हम इसे चेक करेंगे। तो देखिए एक टूथपिक लीजिए या चाकू लीजिए, कोई भी चीज़ ले लीजिए और इस तरह से इसे चेक कर सकते हैं। अगर क्लीन है तो समझ लीजिए कि रेडी है, अगर क्लीन नहीं है तो थोड़ा सा और आप स्टीम कर सकते हैं, लेकिन ये क्लीन है। गैस को हम ऑफ़ कर लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो देखिए ठंडा हो चुका है फ्रेंड्स। अब हम इस तरह से इसे निकाल लेंगे एक चाकू के सहायते से या किसी स्पून के सहायते से इसे बढ़िया से अच्छे से निकाल लेंगे। बढ़िया से इस तरह से देखिए निकल भी रहा है बिल्कुल क्लीन। और देख सकते हैं कितना बढ़िया ये वेजिटेबल moong dal की इडली बन के रेडी हो गया है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। तो इसी तरह से मैं सभी इडली को निकाल करके रेडी कर लेती हूँ। और बहुत ही आसानी से निकल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई ना चिपका है और नहीं तो मतलब टूट रहा है और Soft भी है। मैं आपको दिखाती हूँ एक कितना ये Soft बना है और इंस्टेंट है, हमें रात भर भीगने के रखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। आप रात भर भिगा करके भी आप जिस तरह से इडली बनाते हैं उस तरह से भी इसे बना सकते हैं। और देख सकते हैं कितना स्पंजी है कि मैं इसे इस तरह से दबा रही हूँ और फिर वापस अपने शेप में ये आ जा रहा है। इतना स्पंजी भी बना हुआ है, तो बहुत ही बढ़िया बना है। चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो मैंने इसे नारियल की चटनी के साथ सर्व किया है। आप किसी भी चटनी के साथ इसे बेझिझक खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर चटनी के साथ नहीं खाना चाहते हैं तो आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं। ये फुल वेजिटेबल के साथ हमने इसे हेल्दी बनाया हुआ है तो चटनी की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं। और टमाटर की लाल चटनी भी मैंने लिया है, किसी भी चटनी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, moong dal की इंस्टेंट इडली बनके रेडी है। तो फ्रेंड्स आप सब भी इस इडली को बनाएं, खाएं और मेरी रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी तो इसे लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर फेसबुक पे आप देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो कीजिएगा और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स फिर हम आपसे मिलते हैं इसी तरह के और भी नई नई रेसिपी के साथ।